नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लेह लद्दाख और कारगिल सैर के बारे में विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे लद्दाख भारत के यूनियन टेरिटरी का कैपिटल शहर लेह के बारे में। कृतिक सुंदरता का पता लगाने और स्थानीय संस्कृति का अनुभव करने के लिए ट्रैकिंग, रिवर राफ्टिंग और माउंटेन बाइकिंग जैसी गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। इस क्षेत्र की अनूठी तिब्बती बौद्ध संस्कृति पूरे वर्ष मनाए जाने वाले मठों और पारंपरिक त्योहारों में स्पष्ट है। लेह लद्दाख अपने शांत वातावरण और आध्यात्मिक माहौल के कारण आध्यात्मिक साधकों और ध्यान करने वालों के लिए भी एक लोकप्रिय गंतव्य है। लेह लद्दाख की यात्रा आमतौर पर गर्मियों के महीनों जून से सितंबर के दौरान होती है, जब मौसम सुहावना होता है और सड़कें सुलभ होती हैं। हालाँकि अधिक ऊंचाई वाली स्थितियों के लिए अच्छी तरह से तैयार रहना आवश्यक है, क्योंकि क्षेत्र की औसत ऊंचाई 11,000 फीट से ऊपर है। बौद्ध शिक्षा और अभ्यास का केंद्र रहा है। अनेक प्राचीन मठ, स्तूप और प्रार्थना चक्र यहाँ के परिदृश्य में फैले हुए हैं, जो गहरी जड़ें जमा चुकी बौद्ध विरासत को दर्शाते हैं। मठ लेह लद्दाख कई प्राचीन मठों का घर है जो सदियों से खड़े हैं। कुछ प्रसिद्ध मठों में हेमिस मठ, थिकसे मठ, दिस्कित मठ, अलची मठ और लामायुरु मठ शामिल हैं। ये मठवासी प्रतिष्ठान न केवल धार्मिक केंद्रों के रूप में बल्कि मूल्यवान कलाकृतियों, धर्मग्रंथों और थानका बौद्ध पेंटिंग के भंडार के रूप में भी काम करते हैं।
श्री samarth nana tours अँड ट्रॅव्हलच्या वतीनं लेह लडाख लेहच्या मार्केटला आपलं सर्वांचं हार्दिक स्वागत. अतिशय सुंदर मार्केट आहे आणि या मार्केटमध्ये या इमारतीच्या रचना लडाखी स्टाईल आहे. तुम्ही बघता बघा ही मस्तपैकी बघा इथं मेन आहे ना, मेन बिल्डिंग छान आहे. आणि या ठिकाणी त्यांचे जे सांस्कृतिक कार्यक्रम होतात ना, आपल्याकडे जे पुण्याला होतात, pune फेस्टिवल, बघा सांस्कृतिक कार्यक्रम इथे छान होतात. बुलटू धमाल दोन्ही बाजूला मार्केट आहे.
त्योहार। यह क्षेत्र लेह लद्दाख की अनूठी सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करते हुए विभिन्न जीवंत त्योहार मनाता है। कुछ लोकप्रिय त्योहारों में हेमिस फेस्टिवल, लद्दाख फेस्टिवल, लोसर, तिब्बती नव वर्ष और दोस्मोचे शामिल हैं। इन त्योहारों में रंगीन मुखौटा नृत्य, संगीत प्रदर्शन और अन्य पारंपरिक अनुष्ठान शामिल होते हैं। पारंपरिक वास्तुकला। लेह लद्दाख की वास्तुकला विशिष्ट है, जो इसकी सांस्कृतिक विरासत और कठोर पहाड़ी वातावरण का सामना करने के व्यावहारिक विचारों को दर्शाती है। पारंपरिक लद्दाखी घर मिट्टी की ईंटों, लकड़ी और पत्थरों से बनाए जाते हैं, जिनमें ठंडी सर्दियों के दौरान गर्मी से बचाने के लिए जटिल लकड़ी की नक्काशी और सपाट छतें होती हैं। भोजन। लेह लद्दाख का भोजन तिब्बती, भारतीय और मध्य एशियाई स्वादों का मिश्रण है। मोमोज, पकौड़ी, थूकपा, नूडल सूप और स्काईयुक्त स्थानीय पास्ता कुछ लोकप्रिय व्यंजन हैं। पारंपरिक मक्खन चाय, जिसे गुड़ गुड़चा के नाम से जाना जाता है, एक प्रमुख पेय है। हस्तशिल्प। लेह लद्दाख के लोग थानका पेंटिंग, धातु कार्य और कालीन बुनाई सहित विभिन्न हस्तशिल्प में कुशल हैं। ये हस्तशिल्प क्षेत्र की कलात्मक प्रतिभा और सांस्कृतिक महत्व दोनों का प्रतिनिधित्व करते हैं। संगीत और नृत्य। पारंपरिक संगीत और नृत्य लेह लद्दाख की विरासत का अभिन्न अंग है।
संगीत के साथ अक्सर दमन, छोटा ड्रम और सुरना पवन वाद्य जैसे वाद्ययंत्र बजते हैं। त्योहारों के दौरान किए जाने वाले चाम नृत्य जैसे नृत्य रूप बौद्ध पौराणिक कथाओं की कहानियां सुनाते हैं। लेह लद्दाख की विरासत सांस्कृतिक प्रथाओं, कला और आध्यात्मिकता का खजाना है। इस क्षेत्र की विशिष्ट पहचान को बनाए रखने और यह सुनिश्चित करने के लिए इस विरासत को संरक्षित और बढ़ावा देना आवश्यक है कि आने वाली पीढ़ियां इसकी सुंदरता और महत्व की सराहना करती रहें। अपनी यात्रा पर सावधानीपूर्वक शोध करना और योजना बनाना याद रखें, ये सुनिश्चित करते हुए कि आपके पास आवश्यक परमिट और आवास उपलब्ध हैं। लेह लद्दाख उन यात्रियों के लिए जीवन में एक बार मिलने वाला अनुभव प्रदान करता है जो हिमालय की सुंदरता का पता लगाना चाहते हैं और एक अद्वितीय सांस्कृतिक अनुभव में डूब जाते हैं। यह वीडियो हमें नासिक के श्री सुनील पाटिल व श्री समर्थ नाना टूर्स सासवड की सौजन्य से प्राप्त हुआ। हमारा चैनल उनका आभारी है।
भारतातील प्रसिद्ध पर्यटन ठिकाणी जाण्यासाठी श्री समर्थ नाना टूर्स व ट्रॅव्हल्स सासवडला संपर्क करा. मोबाईल नंबर नऊ सात तीन शून्य चार चार पाच चार शून्य नऊ.
दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।